Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, शारीरिक शिक्षा में अनुसंधान यानी Research in Physical Education का ये पांचवा वीडियो है। जैसा कि डेली बेसिस से मैं आप सबको प्रैक्टिस करा रही हूँ, वो भी बिल्कुल फ्री में। ये थोड़ा कठिन क्वेश्चन है Research का, तो आप एक दो क्वेश्चन देख के भागिएगा नहीं दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। और जैसे ही ये समाप्त होता है दूसरे टॉपिक में मैं पूरा यूथ कंपटीशन का रिवाइज करा रही हूँ। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, संज्ञानात्मक प्रक्रिया का सही क्रम पता लगाइए। तो दोस्तों, संज्ञानात्मक होता क्या है? संज्ञानात्मक मतलब ये ज्ञान से संबंधित है, किसी ज्ञान से संबंधित कॉग्निटिव प्रोसेस। तो इस प्रक्रिया का सही क्रम क्या है? तो किसी भी चीज़ को ज्ञान प्राप्त करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, उसकी अनुभूति प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आपका पहले ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो सबसे पहले हम अनुभूति प्राप्त करेंगे, उसके बाद अवबोधन करेंगे, उसका परसेप्शन होगा, यानी कि ए के बाद आपका सी होगा। उसके बाद आप क्या करेंगे, चिंतन उसका करेंगे, थिंकिंग करेंगे, ठीक है। और चिंतन करने के बाद उस कैसे होगा, क्या होगा, उसके बाद समस्या का समाधान लास्ट में करेंगे, ठीक है। इस प्रकार इसका क्रम होगा। क्वेश्चन नंबर टू है, प्रशिक्षण के चरणों को सही अनुक्रम पद्धति ज्ञात कीजिए। तो प्रशिक्षण में सबसे पहले हम क्या करते हैं, किसी भी चीज़ में सबसे पहले हम उसकी प्रस्तावना, उसकी नमूना तैयार करते हैं। तो पहले ये हो जाएगा आपका प्रस्तावना, ठीक है। तो पहले आपका बी हो जाएगा। प्रस्तावना करने के बाद तब हम उसका क्या करेंगे, प्रदर्शन करेंगे, ठीक है। जब हम प्रशिक्षण स्पोर्ट ट्रेनिंग देते हैं, सबसे पहले प्रस्तावना देते हैं, उसके बाद हम क्या करते हैं, प्रदर्शन करते हैं, जैसे हम लेसन प्लान बनाते हैं। उसके बाद हम उसकी व्याख्या करते हैं उस प्रदर्शन की, जैसे हम प्रदर्शन करते हैं एक एक स्टेप बता करके, तो फिर ए हो जाएगा। उसके बाद हम अभ्यास कराते हैं, क्या कराते हैं, अभ्यास कराते हैं। उस अभ्यास करने के बाद एक लीडअप या मनोरंजनात्मक या रिक्रिएशनल गेम कराते हैं, ठीक है। उसके बाद हम डिसमिसल कराते हैं। तो बी डी ए सी ई, तो बी डी ए सी यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो रहा है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, परिकल्पना की परीक्षण पद्धति का क्रम ज्ञात करें। Find out the order of testing method of hypothesis. परिकल्पना की परीक्षण पद्धति का क्रम यहाँ पे आपको ज्ञात करना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सबसे पहले हम क्या करेंगे, निर्णय, सबसे पहले हम परिकल्पना को लिखेंगे। क्या करेंगे, सबसे पहले परिकल्पना को लिखेंगे। लिखने के बाद हम क्या करेंगे, उस चीज का चुनाव करेंगे, ठीक है। उपयुक्त परीक्षण सांख्यिकी का हम क्या करेंगे, चुनाव करेंगे। तो बी के बाद आपका हो जाएगा सी। तब उसके बाद जो निर्णय होगा उसके नियम लिखेंगे, निर्णय का नियम लिखेंगे, उसके बाद हो जाएगा ए। फिर उपयुक्त परीक्षण के हम क्या करेंगे, गणना करेंगे। तो बी सी ए डी, तो बी सी ए डी किसमें दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी में। क्वेश्चन नंबर फोर है, वैज्ञानिक शोध जिसमें सुनियोजित पद्धति का समावेश होता है का उचित क्रम ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों कोई भी आप find out, appreciate, appropriate causes of scientific research which involve systematic methodology. तो दोस्तों वैज्ञानिक शोध यानी कि आप साइंटिफिक Research कर रहे हैं जिसमें सुनियोजित पद्धति का समावेश होता है, उसका उचित क्रम आपको लगाना है। तो ध्यान से सोचिए, आराम से लगा लेंगे। तो कोई भी आप वैज्ञानिक शोध साइंटिफिक Research कर रहे हैं तो सबसे पहले आपके पास समस्या होना चाहिए, प्रश्न होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले समस्या की पहचान करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे कि समस्या सही है या गलत है, क्या इस पर करना चाहिए, उसका स्पष्टीकरण करेंगे, ठीक है। तो समस्या का स्पष्टीकरण करेंगे। ए के बाद आपका हो जाएगा ई, ठीक है। समस्या की पहचान कर लिए, उसका स्पष्टीकरण कर लिए, अब क्या करेंगे, उसकी अवधारणा या व्याख्या करेंगे। तो डी हो जाएगा। फिर अवधारणा व्याख्या भी कर लिए। अब हम जनसंख्या की परिभाषा देंगे, उसके बाद हम उपकरण योजना का विकास करेंगे। तो A E D B C, A E D B C आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, यहाँ पे आपको मिलान करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका हो जाएगा नृजाति वर्णन। नृजाति वर्णन जो है वह एक नृजाति का आप वर्णन कर रहे हैं, यानी कि उसके बारे में पूरा डिटेल लिख रहे हैं, इसका मतलब उसका व्याख्या कर रहे हैं, इसका मतलब ये व्याख्यात्मक हो जाएगा। तो ए का हो जाएगा आपका फोर, ए का क्या हो जाएगा आपका फोर। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी राइट है दोस्तों। तो ए का फोर हो जाएगा। एंड बी है ऐतिहासिक, तो इसके लोग आलोचना करते हैं अपने अपनी विद्वता के अनुसार, तो बी का वन हो जाएगा। प्रयोगात्मक, तो प्रयोगात्मक जो है वो आपका हो जाएगा नियंत्रण, और केस अध्ययन हो जाएगा तीव्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कि निम्न में से कौन सा कृत्रिम रूप से विवेक युक्त चर है? तो दोस्तों यहाँ पे लिंग हो गया, राष्ट्रीयता हो गया, किसी परिवार में बच्चों की संख्या हो गया, ये कृत्रिम नहीं है, ये प्राकृतिक है, ये स्वतः है। जन्म के बाद लिंग आपका निर्धारण हो जाता है कि आप लड़का है कि लड़की हैं। जिस देश में जन्म जन्मे उस देश के आप हो जाते हैं राष्ट्रीयता। किसी परिवार में बच्चों की संख्या कितना है, ये सभी कोई भी कृत्रिम नहीं है। कृत्रिम आपका है ऑप्शन नंबर सी, उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण होने की दृष्टि से परीक्षा का जो परिणाम होता है ये आपका कृत्रिम है, ये विवेक कृत्रिम रूप से विवेक युक्त चर है। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्न में से कौन सी बुद्धि की प्रोचालनात्मक परिभाषा है? Which of the following is an operational definition of intelligence? तो बुद्धि की प्रचलनात्मक परिभाषा यहाँ पे कौन है? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका B and C, option number A, option number A, B and C, यानी कि बी क्या है, एक पर्यवेक्षक मनोवैज्ञानिक द्वारा देखी गई बुद्धि दर और बुद्धि रेवेन्स प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स पर जो स्कोर होता है, अंक होता है, उसके द्वारा भी हम जानते हैं कि इस आदमी की इतना बुद्धि है स्कोर के हिसाब से। क्वेश्चन नंबर आठ है, गैर खिलाड़ियों की तुलना में जो खिलाड़ी होते हैं अधिक बहिर्मुखी यानी एक्सट्रोवर्ट होते हैं, यह किसका उदाहरण है? तो दोस्तों ये एक डायरेक्शनल हाइपोथीसिस का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? डायरेक्शनल हाइपोथीसिस का उदाहरण है। अक्सर आप देखते होंगे कि जो गैर खिलाड़ी है, खिलाड़ी खेल कूद में भाग नहीं लेते हैं, वो ज़्यादा इंट्रोवर्ट होते हैं, जबकि जो एक खिलाड़ी होता है उसकी तुलना में ज़्यादा एक्सट्रोवर्ट होती हैं। यह डायरेक्शनल हाइपोथीसिस का एग्जाम्पल है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्न में से कौन पूर्व कल्पना की शैलीगत शुद्ध रूपांतरण को व्यक्त करता है? मतलब पूर्व कल्पना मतलब पहले जो आप कल्पना किए हैं उसका शैलीगत शुद्ध रूपांतरण में व्यक्त करता है, तो इसमें कौन है? तो यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और डी, यानी कि बुद्धि और खेलकूद निष्पादन के संबंध में अध्ययन करना और बुद्धि और खेलकूद निष्पादन एक दूसरे से संबंधित नहीं होती हैं। यह पूर्व कल्पना की शैलीगत शुद्ध रूपांतरण को व्यक्त करते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है कि शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में वर्तमान अनुसंधान के मुताबिक निम्न में से कौन सा आजीवन शारीरिक सक्रियता में छात्र की भागीदारी को अच्छा बढ़ावा देता है? तो जो शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र है, जो वर्तमान अनुसंधान हो रहे हैं, उनके मुताबिक कौन सा ऐसा है इसमें चारों ऑप्शन में कि आजीवन शारीरिक सक्रियता में छात्र की भागीदारी को अच्छा बढ़ावा देता है?
तो दोस्तों इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि Physical Education में है तो आप विभिन्न प्रकार के सारी गतिविधियों में भाग लेंगे और भाग लेने के लिए आवश्यक मूल कौशलों को हासिल करेंगे, जो मूल या बेसिक स्किल है उसको हासिल करेंगे, जिसे आजीवन शारीरिक सक्रियता में छात्र की भागीदारी को ये क्या करता है, बढ़ावा देता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि अनुसंधान प्रतिवेदन में प्राथमिक सामग्री में आता है, primary material in research report includes. तो दोस्तों अनुसंधान मटेरियल में प्राथमिक सामग्री में यहाँ पे आभार व्यक्त करना आता है, क्योंकि इतने सारे सहयोग किए होते हैं आपके, ठीक है। आभार दे, देते समय हम यह बात जरूर ध्यान देनी चाहिए कि आपकी शोध में जिन जिन लोगों का सहयोग रहा उनका नाम जरूर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बारह है, क्रिया शोध का उद्देश्य है, the purpose of action research. दोस्तों एक्शन रिसर्च का एक्शन लेना मतलब तत्काल समस्या का हल करना। एक्शन लेने का मतलब है कि तत्काल समस्या का हल करना, यानी कि सॉल्व इमीडिएट, इमीडिएट प्रॉब्लम, तत्काल समस्या को हल करना। क्वेश्चन नंबर तेरह है, गैर यादृच्छिक नमूने का उदाहरण है। What is an example non random sample. तो दोस्तों यहाँ पे गैर यादृच्छिक यानी नॉन रैंडम सैंपल का उदाहरण है अंश नमूना। क्या है? अंश नमूना। उसके अलावा सब जो है यादृच्छिक नमूने का उदाहरण है, जैसे कि स्ट्रेटिफाइड नमूना, समूह नमूना, व्यवस्थित नमूना, ये रैंडम सैंपल है, जबकि अंश नमूना नॉन रैंडम सैंपल है। नॉन रैंडम में और आता है व्यापक नमूना, आराम नमूना, लगातार नमूना, स्वोद्देश्य नमूना। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि अनुसंधान में परिसीमन दर्शाता है। तो दोस्तों अनुसंधान में परिसीमन क्या दर्शाता है? Delimitation in research refresh refers. तो अनुसंधान में जो परिसीमन है क्या दर्शाता है दोस्तों? तो अनुसंधान में जो परिसीमन है वो अनुसंधान की समस्या के लिए सीमा निर्धारित करता है यह दर्शाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, यहाँ पे अभिकथन स्टेटमेंट बेस पे है। यहाँ पे कहना है कि मौलिक अभिकथन ये है कि मौलिक अनुसंधान मुख्य तौर पर नए सिद्धांतों को प्रतिपादन में संबंधित हैं, यानी कि fundamental research in mainly concern with the formulation of new theories. जो भी चीज़ें हैं, बात सही है कि जो मौलिक अनुसंधान है, फंडामेंटल रिसर्च है, वो मुख्य तौर पर नए सिद्धांतों को प्रतिपादन में संबंधित है, एकदम राइट है। तर्क आर है कि इसका मुख्य उद्देश्य ज्ञान की खोज जो सिर्फ ज्ञान के लिए होता है। सही बात है, कोई भी हम अनुसंधान कर रहे हैं तो ज्ञान की खोज कर रहे हैं, सिर्फ ज्ञान के लिए है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ए और आर दोनों सत्य हैं। ए और आर दोनों सत्य हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन है कि शोध प्रतिवेदन में परिसीमन संबंधित होता है। तो delimitation in a research report are related to, तो शोध प्रतिवेदन में परिसीमन संबंधित होता है तो यह अनुसंधान की समस्या के लिए सीमाओं को निर्धारित करता है, जैसे कि पहले ही क्वेश्चन में देख लिए। असमस्या के अध्ययन में अनुसंधान की सीमाओं से है इसका संबंध, असमस्या की परिभाषीकरण से है। तो उपरोक्त सभी से आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार आज के सेशन में सोलह MCQ क्वेश्चंस थे। आई होप कि सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे, समझने का प्रयास कीजिए। जो भी डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।